नमस्कार मैं हूँ प्रीमा राम परियार आप देख रहे हैं पी आर पी नियूज जोत्पर ग्रामिन जिले का पहला सफ्ट बॉल मैदान बावडी के बिरही में गाउं में तयार हो रहे हैं सौफ्ट बॉल के राश्ट्री इस्तर के खिलाडी गाउं में छुपी खेल परतिपाओं को तरास रहे हैं कोच शाखला जोत्पुर जिल्ले के बावडी उपखन के गाउं में परतिबाओं की कोई कमी नहीं बस जरूरत है परतिबा को पाचान कर तरासने की कहते हैं असंबो कोई चीज नहीं सब संबो हो सकता है मानो ये दी मन में ठान ले तो सब कुछ कर सकता है ये पंक्तिया साकार कर रहे हैं राज की उच्छ मादिमिक विद्यालय बिराई के सारीडिक शिक्षक वो साफ्ट बोल कोच बिर्माराम माली जहां ग्रिशम काली नवकास के दोरान सिक्सक अलग-अलग इस्तान का बर्मन कर अपना समय वैतित करते हैं वहीं बिर्माराम सागल सॉफ्ट बोल खेल केम्प आयो जित कर खेल प्रतिबाओं को तरास रहे हैं जहां बच्चे सॉफ्ट बोल को जानते नहीं थे आज बच्चों में सॉफ्ट बोल खेलने का इतना क्रेज कि सुबह छे बजे मैदान में पहुंजाते हैं बंजर भूमी को बनाया जिला इस्तरि दिया निकलवा कर मिटी डलवा कर समतली करण करवा कर इसे जिला इस तरिये खेल मैदान बनाया गया जोत्पुर जिले का ये पहला सॉफ्ट बोल खेल मैदान है जहां पर ग्रिशम काली नवकास के साथ 30-40 बच्चे रोज प्रैक्टिस करते रहते हैं नीलम कचावा ने इस में दूसरा नंबर इस्तान प्रप्त किया और सिल्वर मेडल जीतकर गाउं का नाम रोशिन किया खिलाडी नितिस कहते हैं कि साफ्ट बोल का बहुत शंदार मैदान और बहतरीन कोच से वहों नेस्नल खेलना चाते हैं मेरा नाम निते से हम गाउं बीरे में पढ़ते हैं राज के उच मादी में गिदाली बीरे बावड जोद्पूर हम यहां सुबह साथ बज़े से लेकर नो बज़े तक सौट बोल खेलते हैं हमारे कोच बीरमा राम जी सांखला किते टाइम से प्रेक्टिस कर रहे हो एक महीन हो गया अब आप पहले खेलते थे या इसी गर्मी की सिजन में इस जो आभी मैदान नया लगा उसमें खेल रहे हो इसकूल टाइम में भी खेल रहे हो आपने किसी राजी या जला इस तरी टीम में परतिने दे तो किया है नहीं नहीं किया है उसके लिए प्रैक्टिस कर रहे हों किस तरह से हैं इस गयाम को शिका जा रहा है अमरलब एक टीम में नोपलेर होता हैं केचर फीचर और फर्ट सेकेंड ठर्ड बेस अउट फील और सेसेंटर ओठ फील होती है और बैट्समन होते हैं इसमें इस तरह करो ऐहाना यह प्रिपेमराब किस तरह से आपको परक्षीक्षन दें रहे हैं यह हमारे साहते यात है साथ ग्रामिन सेत्र में गोल्ड मेडलिस्ट हो रहे हैं त्यार विर्माराम सांगला बताते हैं कि अच्छे उपकरण और अच्छे खेल मेदान से राश्ट्री इस्तर के खिलरी तियार किया जा शकता है उनके पास साट बॉल आठ सलाईगर और चालिस गलवज के साथ उपकरण के साथ प्रैक्टीस की जा रही है सर सॉफ्ट बॉल ग्राउंड को लेकर बताए इस गर्मी की सेजन में बच्चों की प्रैक्टीस अभी सत्र दोजार तेवीश चौवीश में सत्रे माई से गिस्म का लिन अवकास हो गया है लेकिन सत्रे माई दोजार चौवीश से रेगुलर विद्याले का जो सौट बॉल खेल मैदान है उसमें 25 बचे रोजाना सुबे 7 वजे से 9 वजे तक प्रैक्टीस के लिए आते हैं हमारा परमुक जो उदेशिय है वो सत्र दोजार चौवीश पच्चीस में जो जीला और राजिय और राष्टी इस्तरी परतिवक्ता होने जा रही है उसमें अच्छा से अच्छा परदेशन कर हम मेडल को कैसे प्रात करें गाउं जीला और राज्य नाम रोजान कैसे करें छोटी-छोटी चीजों को इन बच्चों को शीखा जा रही है cuma दोरा बड़ी गेंता से उसको गरण किया जा रहा है और हम चाहते हैं कि गाउं का नाम जब रोशन होगा तब बचा इस साल की तरह जो नेशनल मेडल लेके आएगा क्योंकि समय के साथ साथ में खिलाडियों को समय देना आती है अभी गर्मियों की छूटी हैं कि हमारा बच्चा खेल कर आगे बढ़े और अपना केरियर बनाए क्योंकि खेल के अंदर बहुत सारा स्कॉप भी है अच्छा खिलाड़ी आउट आप टन पॉलिसी के अंदर राश्ता सरकार ने दो परसेंट कोटा दिया है उसके साथ सीधी बड़ती में नौकरी लग सकता है वो अच्छा खिल कर एक PTA की ट्रेनिंग करके एक PTA सारीरिक सिख्षक बन सकता है वो एक अच्छी ट्रेनिंग परत करके एक टीम का कोच बन सकता है तो वो सभी छोटी-छोटी चीज़ें इनको मोकी ग्रूप से बताई भी जा रही है और वहुशे में जो बचे 12 पास कर च चुके हैं उन बच्छों को हम इस पॉस्ट के लिए मोटिवेट भी कर रहे हैं और शारीरिक सिख्षा में इस कौप को कैसे प्रत किया जा सकता है उसके लिए उनको मार्क दर्शन कर रहे हैं सर इस विद्याले के अंदर ग्राउंड किस तरह से त्यार हुआ किस तरह के मूलबूत सुविदाएं जुटाई गई और किस तरह से शारीरिक स्ट्रमेना को लेकर भी यहां बच्छों को खेल के गुर सिखाए जाने जब मैंने यहां 18 अक्टूबर 2021 को विद्याले में कारि समतली करण के लिए जो आर्तिक संयोग दिया है उसके लिए मैं पूरे गाउवाश्यां का सुक्र गुजार हूं क्यांकि उनकी बदोलत आज हम यहां इस ग्राउंड में खड़े हैं पिछली साल डिपार्मेंट ने हमें जीला इस्तरिय टूनामेंट के लिए कॉल किया था और हमने उसको सुखार भी किया और सुखार करने के बाद में हमने कम समय में आठ दिन का समय में हमने इस ग्राउंड को साथ अजार रूपे की लागत से एक परिपूर्ण रूप से तयार किया और अभी जो हमारे एक जोद्पूर जिले का ग्रामेंट छेतर का यह दी हम खे क्यूमेंट एक खिलाड़ी को तयार नहीं किया जा सकता है विद्याले के अंदर जब मामने कार्य गरण किया तो शौट बोल नाम की एक भी बोल नहीं थी लेकिन आज वर्तमान के अंदर पचास-साठ बोल भी है चालिस गलवज है हमारे पास में चार बैठ है जिसको सलाइ पांच गर लेकि आये थे एक पंद्रह जार का है एक नौजार का है तो जो एज ग्रूप है जैसे अंडर 14 है 17 है नाइंटीन है या गल्स है या वोई जैसे उनके लिए सब के लिए अलग लग तरह के वजन के सलाइगर भी हमारे पास में उपलब दें वामासाओं के संयोग अबी जो रामदाम रामचो की ट्रस्ट जो द्वारा जो अलका निर्मान करवाए गया था उस अलका निर्मान करवाने में जिस ठेकदार ने कार्य किया उसने भी अपनी तरफ से 11,000 रूपे का इस खेल सामगरी के लिए संयोग के रूप में दिया है तो उनका भी मैं तह द अलका निर्माने नागरी का वहां का और इन विद्यारतियों का भी में धनियाबाद ग्यापित करना चाहूंगा कि इन सब की बदोलत आज यह खेल मैदान बनकर तयार हुआ है इसी खेल मैदान से आपके खिलाडियों ने राश्टी इस तर पर भी जो यह मैं यह कहना चाहता हूं कि जो राश्टी इस तर पर मैडल प्राप्त किया उसका नतीजा सबसे पहले हमारे को इसलिए मिला क्योंकि हमने जीला इस तर यह परतियोगता करवाई और यहां गाउं के जो इस विद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द् देखा बारी किसे खेल को और खेल के परती उनकी रूची प्राप्त हुई अंडर 14 की टीम तयार करने में हमारे को ज़्यादा आसु विदा नहीं हुई क्योंकि इन बचों ने खेल को देखकर बहुत जल्दी सीके और जीला इस्तर पर भी इन खिलाडिया ने गौल्ड मेडल पराप्त किया और उसके बाद में चार खिलाडी राजी इस्तरिय परत्योकता में चाही नित हुए अच्य परदसन के आधार पर और फिर राजी इस्तरिय परत्योकता से एक खिलाडी का चाही राष्ट इस्तरिय परत्योकता में निलम कच्छवा के रूप में हुआ और जिनोंने सांदार ईशिवियू और नारे पर्दसन करते वुह पूरे इंदुस्तान में दूसरा इस्तान पड़ात्य किया, यह मेयरे लिए मेरे विद्या ले के लिए और समस्त गाव और जिले के लिए एक गोरव का विस opener है इस वर्त्मान समय में में अभी बिद्धार्थी अभी जो ये ग्रिश्म कालीन हमने एक इस्तानिय शिवीर लगा रखा है विबा की तरब से भी हमने मांग रखी थी कि राज के उच्छ मादमिक विद्याले विरही को एक ग्रिश्म कालीन सौट बोल का शिवीर पनर दिशिये दिया जाई लेकिन डिपार्मेंट की तरब से त बड़े नौ दस बज़े तक इस विद्याल है कि लड़ियां खेल करण उपर खेल कर अपना खेल परदसिन में सुधार ला रहे हैं